नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 16 अक्टूबर 2023। इतने दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था क्योंकि मेरे छोटे भाई का ऑपरेशन हुआ था, इसी कारण मैं पिछले लगभग 8-10 दिनों से हॉस्पिटल में ही था, ठीक है। और अभी हम डिस्कस करेंगे The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। एक वर्ल्ड लोकेशन हम लोग डिस्कस करेंगे, पोलैंड, ठीक है। अगला आर्टिकल है जो एडिटोरियल से संबंधित है। इसमें कहा जाता है कि दुनिया को पानी के महत्व को हल्के में लेना बंद करना चाहिए। जो पानी का महत्व है उसको नज़रअंदाज करना बंद करना चाहिए, ठीक है। इसके लिए निश्चित कदम उठाने की आवश्यकता है, ऐसा राइटर के द्वारा कहा जा रहा है। तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे विस्तार से। उसके बाद अगला आर्टिकल है इजराइल हमास संघर्ष और नुशेबीह का विश्लेषण। तो अभी जो वर्तमान समय में इजराइल और हमास का संघर्ष चल रहा है, इसके लिए नुशेबीह का क्या-क्या विश्लेषण है, इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। ये भी आज एडिटोरियल में है। उसके बाद अगला आर्टिकल है कार्यबल, मतलब कि वर्कफोर्स में लैंगिक वेतन अंतर को कम करना, मतलब कि closing the gender pay gap in the workforce. जो लैंगिक असमानता है वेतन को निर्धारित करने में, उसको कम करने के लिए राइटर कौन-कौन से तरीके और सिद्धांत को अच्छे तरीके से विश्लेषित करते हैं, इसको भी विस्तार से पढ़ेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल है कि केंद्र सरकार ऐसा योजना बना रही है कि वैज्ञानिकों की जो सेवानिवृत्ति है, मतलब रिटायरमेंट की आयु बढ़ाकर 65 वर्ष कर दी जाए। अभी भी 62 वर्ष बहुत से रिसर्चर्स को किए गए हैं, ठीक है। तो इसको भी हम लोग थोड़ा सा ध्यान दे देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं वर्ल्ड लोकेशन जो है पोलैंड। पोलैंड जो है वो यूरोप में है। तो यहाँ पे कहा जाता है पोलैंड आधिकारिक तौर पर पोलैंड गणराज्य जो मध्य यूरोप में एक देश है। पोलैंड का कुल क्षेत्रफल लगभग 3 मिलियन वर्ग किलोमीटर है, जो इसे यूरोप का नौवां सबसे बड़ा देश बनाता है। लगभग 40 मिलियन की आबादी के साथ यह यूरोपियन संघ का छठवां सबसे अधिक आबादी वाला देश है, ठीक है। तो याद रखिएगा यूरोपियन संघ का छठवां है और यूरोप का नौवां है, याद रखिएगा। राज्य ये जो है पोलैंड, ये बाल्टिक सागर से कार्पैथी पर्वत तक फैली हुई है। तो यहाँ पे कुछ माउंटेन्स भी इंपॉर्टेंस है, इसको भी विस्तार से पढ़ेंगे। इसका कैपिटल जो है वारसोवा है, तो याद रखिएगा पोलैंड की जो राजधानी है वो वारसोवा है और यहाँ का जो लैंग्वेज है वो पॉलिश है। तो आगे देख लेते हैं इसको मैप में। सबसे पहले देख लेते हैं कि इसके सराउंडिंग कंट्री कौन-कौन से हैं। तो ये पोलैंड है, इसका कैपिटल है वारसोवा। उसके बाद यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में रूस है, उसके बाद ईस्टर्न क्षेत्र में बुल्गारिया है, उसके बाद यूक्रेन है, उसके साउथ में स्लोवाकिया है, याद रखिएगा स्लोवाकिया, ठीक है। हंगरी का इसके साथ बॉर्डर टच नहीं होता है। उसके बाद वेस्टर्न क्षेत्र में सेज रिपब्लिक है, उसके बाद इधर जर्मनी है वेस्ट साइड में, उसके बाद नॉर्थ में याद रखिएगा बाल्टिक सी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसे आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट गल्फ भी है, ठीक है। एक है गल्फ ऑफ गडनेक, उसके बाद एक है पोमेरानियन वे, ठीक है। तो याद रखिएगा कुछ चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स भी है, वार्तरा हो गया, उसके बाद ऑर्डर हो गया, विस्ला हो गया, सैन हो गया, तो सैन तो इंपॉर्टेंट भी है। उसके बाद इसमें देख लेते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट माउंटेन भी हैं, जैसे कि सुडेटिक माउंटेन हो गया, उसके बाद कार्पेथियन माउंटेन, यही अभी हम लोग शुरुआत में पढ़े थे कि इसका जो विस्तार है वो बाल्टिक सी से लेकर कार्पेथियन माउंटेन तक है। तो कुछ चीजें ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब शुरू करते हैं अगला आर्टिकल। इसमें कहा जाता है कि दुनिया को पानी के महत्व को हल्के में लेना बंद करना चाहिए। The world needs to stop taking water for granted. आज हम लोग ये आर्टिकल इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि 16 अक्टूबर जो है वो वर्ल्ड फूड डे है, ठीक है, याद रखिएगा 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे कहा जाता है। The theme for world food day October 16 this year, इसमें इसका थीम जो है water is life, water is food. यहाँ पे जल ही जीवन है, जल ही भोजन है। पानी को बुद्धिमानी से प्रबंधन में तत्काल कार्रवाई का आह्वान किया गया है राइटर के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे कहा जाता है कि बढ़ती जलवायु चरम स्थितियां, मतलब कि जो इंक्रीजिंग कैपिटल एक्सट्रीम कंडीशन है, इसके कारण पानी की जो उपलब्धता में है वो निरंतर कमी आ रही है, जिसके लिए अनेक प्रकार के गंभीर सवाल उठाए जा रहे हैं कि जो पानी को हम लोग टेक टू बी गारंटेड ले ले रहे हैं, इसको हमें बदलना होगा, अपने नजरिए को बदलना होगा और पानी की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण कदम उठाने की आवश्यकता और सभी को एकजुट होने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे आगे राइटर कहते हैं कि देश को सूखा, बाढ़, बेमौसम बारिश और लंबे समय तक सूखे जैसी गंभीर चुनौतियों का सामना कर रहा है। सभी देशों को लगभग ये समस्याएं हो रही है, जिसमें एसडीजी के लिए एक कहा गया है जो 2030 तक मैक्सिमम जितने भी वाटर हैं उसके हैजार्डस को कम करना है, उसके बाद ओशन है उसको सुरक्षित करना है। तो ये सब जो कुछ गोल्स बनाए गए हैं, अब 7 वर्ष से भी कम समय बचा हुआ है। तो संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफएओ कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष मतलब कि आईएफडी और संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम मतलब कि डब्ल्यूएफपी, संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसी, दुर्लभ जल संसाधनों के बेहतर प्रबंधन मतलब कि यहाँ पे कहा जाता है United Nation water food programme, उसके बाद यूनाइटेड नेशंस फूड एजेंसीज। तो ये सारी चीजें जो है वो मिलकर दुर्लभ जल संसाधनों के बेहतर प्रबंधन, संरक्षण और उपलब्धता के लिए नवीन और सहयोगात्मक दृष्टिकोण अपनाने की आवश्यकता पर जोर दे रहे हैं। ये सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस है जैसे कि हम लोग 2030 तक एसडीजी है, सस्टेनेबल गोल है, उसको अचीव कर सके, प्राप्त कर सके, प्राप्त कर सके, ठीक है।
आगे राइटर कहते हैं कि जल की उपलब्धता मानव जीवन के हर पहलू को प्रभावित करता है, विशेष, विशेषकर भोजन और पोषण सुरक्षा को। तो उदाहरण के लिए कहा जाता है कि भारत का लगभग 60% जो शुद्ध बोया गया क्षेत्र है, मतलब कि यहाँ पे कहा जाता है कि 7% जो कृषि से संबंधित भूमि है वो पूर्णतः डिपेंडेंट होता है बरसात पे, ठीक है, बारिश के पानी पे। तो यहाँ पे ही कहा जाता है कि 60% शुद्ध बोया गया क्षेत्र वर्षा आधारित है, जो कुल खाद्य उत्पादन में 40% योगदान देता है, जो फूड प्रोडक्शन कुल होता है उसमें 40% योगदान देता है। हालाँकि वर्षा आधारित कृषि सीधे पानी की उपलब्धता पर निर्भर करती है और बारिश और मिट्टी की नमी में भिन्नता खाद्य, यहाँ पे कहा जाता है कि अगर बारिश कम या अधिक होती है उससे क्या होता है कि मिट्टी में नमी में भिन्नता भी आ जाती है। अगर बारिश अधिक होगी तो मिट्टी में नमी अधिक रहेगी, जिससे कि वहाँ का पोषण स्तर अधिक रहेगा, जिससे कि खाद्य और पोषण सुरक्षा को गंभीर रूप से प्रभावित कर सकता है। तो यही बात यहाँ पे इस आर्टिकल में कहा जाता है कि जो बारिश की असमानता है उससे मिट्टी की नमी जो होती है उसकी भी असमानता उत्पन्न हो जाती है, तो पोषण स्तर पे भी गुणवत्ता में कमी दिखाई देता है। तो वर्षा आधारित उत्पन्न को अधिक लचीला और टिकाऊ बनाने के लिए प्रौद्योगिकी और अनेक प्रकार के नए प्रथाओं को बढ़ावा देने यहाँ पे कहा जाता है। इसको और बेहतर सस्टेनेबल बनाने के लिए जलवायु परिवर्तन के अनुकूल अनुकूलन की तत्काल आवश्यकता है, ठीक है, एडाप्टेशन की तत्काल आवश्यकता है। आसन्न खाद्य और पोषण सुरक्षा खतरों से निपटने के लिए सतत जल प्रबंधन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आगे यहाँ पे राइटर कहते हैं कि बदले में सिंचित कृषि जो है वो वैश्विक ताजे पानी की निकासी का 72% है। मतलब कि जो हम लोग सिंचाई के लिए जल का उपयोग करते हैं उसमें से 72% जो है वो ताजे पानी है जो हम लोग पीने में उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे ही कहा जाता है in turns irrigated agriculture accounts for 72% of global fresh water withdrawal, sometimes with lasting damaging effect on the sustainability of significant ecosystem, जिसके कारण जो इकोसिस्टम है उस पर भी बहुत ही ज्यादा प्रभाव पड़ता है। तो इसमें कहा जाता है कि कभी-कभी मौसमी नदियों और गहरे जल भृतों जैसे महत्वपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र की स्थिरता पर भी हानिकारक प्रभाव पड़ता है। जब बारिश नहीं होता है तो हम लोग सिंचाई के लिए 72% से अधिक फ्रेश वाटर मतलब कि ताजे पानी का उपयोग कर लेते हैं, जिससे कि हमारा मौसमी नदियों और गहरे जलभृतों के पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव पड़ता है, हानिकारक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। आगे कहा जाता है जल एवं फसल उत्पादन, तो दशकों के खराब जल प्रबंधन, दुरुपयोग और तो इसका जो दुरुपयोग हुआ है बहुत ज्यादा दशकों से होता आ रहा है कि खराब जल प्रबंधन, जितना ज्यादा से ज्यादा पानी बहा दिए उसके बाद बारिश होता है तो उसको वाटर को स्टोर करने के लिए कोई भी नीतियां नहीं बनाई गई सरकार के कारण, इसका ही दुष्परिणाम आज पूरे वैश्विक स्तर पर देखा जा रहा है। जल की आकस्मिक कमी हो रही है निरंतर और जल की असुरक्षा दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे कहा जाता है कि दशकों के खराब जल प्रबंधन, दुरुपयोग और प्रदूषण और जलवायु संकट ने मीठे पानी की आपूर्ति और पारिस्थितिकी तंत्र को खराब कर दिया है, जिससे दुनिया के कुछ सबसे जो नाजुक पारिस्थितिकी तंत्र हैं, यहाँ पे कहा जाता है जिससे कि सबसे ज्यादा नाजुक जो पारिस्थितिकी तंत्र हैं, मोस्ट फ्रेजाइल इकोसिस्टम है, वो प्रभावित हो रहे हैं। और इससे क्या होता है कि जलवायु के अचानक कोई भी समस्या आती है, अचानक परिवर्तन आता है और भूमि क्षरण के प्रति छोटे पैमाने के उत्पादों की संवेदनशीलता बढ़ जाती है। तो इससे कहा जाता है कि vulnerability of a small scale producer to be climate shock and land degradation जैसे समस्याओं से ये सब घिरे रहते हैं। खासकर जो छोटे जमीन भूमि के मालिक होते हैं, छोटे किसान होते हैं, उन्हें और ज्यादा प्रभाव दिखाई देता है। तो इस पृथ्वी के कुल भूमि क्षेत्र का लगभग 40% क्षरण हो गया है। तो यहाँ पे ही कहा जाता है कि about 40% of the planet's total land area is degraded, मतलब कि वो कृषि योग्य अब नहीं बचा है, ठीक है, जिससे किसानों के पास कम उत्पादक भूमि अब उपलब्ध है। तो छोटे पैमाने के जो किसान हैं, जो वैश्विक स्तर पर 80% से अधिक किसान, मतलब कि कहा जाता है कि जो छोटे स्तर के किसान हैं वो लगभग 80% से अधिक कृषि में संलिप्त है, शामिल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जाता है विशेष रूप से जो प्रभावित होते हैं वो छोटे स्तर के किसान होते हैं और सबसे ज्यादा कृषि में शामिल छोटे स्तर के ही किसान होते हैं, क्योंकि उनके पास अक्सर जो उत्पादन के स्तर को बनाए रखने के लिए वित्त, प्रौद्योगिकी और सिंचाई तक की पहुंच की कमी होती है। मतलब कि फाइनेंस भी कम होता है, टेक्नोलॉजी भी कम होता है और इरिगेशन की भी कमी होती है, खास के जो छोटे स्तर के किसान होते हैं, जो उनकी आजीविका को भी बनाए रखने में अनेक प्रकार की समस्या उत्पन्न करता है, that can sustain their livelihood, ठीक। तो यहाँ पे कहा जाता है कि भारत सरकार ने अभी जलवायु परिवर्तन के लिए आकलन के लिए अनेक प्रकार के मानदंड दिखाए हैं। The government of India has assessed the impact of climate change in 2050 and 2080 using climate projection and crop simulation models, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जाता है भारत सरकार ने जलवायु अनुमानों और फसल सिमुलेशन मॉडल का उपयोग करके 2050 और 2080 में जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का आकलन किया है। तो इससे क्या पता चला है, तो अनुकूलन उपायों के बिना भारत में वर्षा आधारित जो चावल की पैदावार है, तो यहाँ पे कहा जाता है जो चावल राइस का पैदावार है वो लगभग 20% 2050 तक ही घट जाएगा और 2080 तक देखा जाए तो लगभग 47% घट जाएगा, ठीक है। जबकि सिंचित चावल की पैदावार जो है वो 2050 में 3.5% कम हो जाएगा और 2080 में 5% कम हो जाएगा जो सिंचाई से उगाया जाता चावल है। वहीं 2050 में जो गेहूं का पैदावार है 19.3% घट जाएगा और 2080 तक गेहूं का पैदावार जो है वो लगभग 40 परसेंट कम हो जाएगा। जबकि खरीफ फसलों पे देखें, जैसे कि मक्का की पैदावार है वो भी 18 परसेंट घट जाएगा 2050 तक, वहीं 2080 तक 23 परसेंट घट जाएगा। मतलब कि निरंतर जो पानी की कमी हो रही है इसका दुष्परिणाम हम लोग सीधा सीधी कृषि के क्षेत्र में उसकी उत्पादकता पे देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यही कहा जाता है कि हर परिदृश्य में पर्याप्त अनुकूल उपायों के बिना जलवायु परिवर्तन से फसल की पैदावार कम हो जाती है और उपज की पोषण गुणवत्ता कम हो जाती है। तो यहाँ पे पैदावार प्रोडक्शन भी कम होती है और उसका क्वालिटी भी कम हो जाता है, ठीक है, गुणवत्ता भी कम हो जाती है। तो एफएओ ने कहा है कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे क्लियर लिखा है कि एफएओ द्वारा कहा गया है कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश और महाराष्ट्र जो है वो खाद्य सुरक्षा में योगदान देने वाले सूचित निर्णय लेने में वर्षा आधारित किसानों की सहायता के लिए जलवायु, मिट्टी की विशेषताओं और बाजार की जानकारी को शामिल करते हुए एक फसल पूर्वानुमान ढांचे और मॉडल का संचालन कर रहा है। तो इसी से निपटने के लिए ये राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश हो गया, चाहे कर्नाटका हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तो ये सब एक ऐसा मॉडल बना रहे हैं जिससे कि इन्हें मौसम की पूर्वानुमान की जानकारी मिल सके, मिट्टी गुणवत्ता की जानकारी मिल सके और बाजार की एक निश्चित जानकारी मिल सके, जिससे कि किसान अपना आने वाले समय को उस तरह से ढाल सके। यही बात है, यहाँ पे कहा जाता है कि is a plotting a crop forecasting, ठीक है, framework and model incorporating climate, weather, soil characteristics. तो ये सारी चीजों के लिए एक अलग मॉडल बनाया जा रहा है इन राज्यों के द्वारा, जिससे कि जलवायु परिवर्तन से कृषि को प्रभाव को कम किया जा सके। तो कृषि को अधिक लचीला बनाने के लिए सिंचाई भी एक प्रभावी उपाय हो सकता है। और ज्यादातर जो मामले हैं जिसमें किसानों को पौष्टिक फसलें, तो यहाँ पे कहा जाता है कि जो कृषि पे निर्भर जितने भी किसान हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि जिन जगहों पे जलवायु परिवर्तन के कारण बहुत ज्यादा प्रभाव आया है जलवायु में, तो वे सब अभी स्विच कर रहे हैं। अब ज्यादा से ज्यादा ये लोग फल उगा रहे हैं या फिर सब्जियां उगा रहे हैं जिसका डिमांड ज्यादा है मार्केट में, और जिससे कि उनका इनकम में वृद्धि हो रहा है और उनका लाइवलीहुड में परिवर्तन आ रहा है, उनका बेहतर आजीविका चल रहा है। ठीक है, तो यह ये भी एक विकल्प को सुझाया गया है राइटर के द्वारा। तो इस संदर्भ में कहा जाता है डब्ल्यू एफ पी मतलब कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो यूएन के द्वारा है, जो प्रोवाइड करता है फूड असिस्टेंट वर्ल्ड वाइड, तो मतलब कि world wide food assistant provide करता है। इसमें कहा जाता है कि श्रम के बदले में खाद्य सहायता के माध्यम से मिट्टी और जल संरक्षण, उसके बाद सिंचाई नहरों, बांधों, तालाबों और बांधों के निर्माण या मरम्मत के साथ साथ बाढ़ बाधाओं का समर्थन करता है। तो ये सारी चीजें कृषि से संबंधित जितने भी चीजें हैं उसमें सहायता करता है, चाहे इरिगेशन कैनाल हो, डैम हो, पॉन्ड हो, डाइक्स हो, as well as flood barriers हो, थ्रू Food assistant in exchange for labours, ठीक है। तो डब्ल्यू एफ पी ये कार्य करता है जिससे कि प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी बढ़ सके। यहाँ पे आगे कहा जाता है अकेले 2021 में 49 देशों में 8.7 मिलियन लोगों को इस तरह के समर्थन से सीधे लाभ हुए हैं। मतलब कि जो डब्ल्यू एफ पी फंडिंग कर रहा है यहाँ पे कृषि से संबंधित कैनाल बनाने के लिए या फिर डैम बनाने के लिए या फिर बांध बनाने के लिए, इससे सीधे के सीधे 49 देशों के लगभग 8.7 मिलियन लोगों को फायदा हुआ है। इसी तरह I F D जिसे कहा जाता है international fund for agricultural development, ठीक है, तो इसमें कहा जाता है कि जो मनरेगा भारत में चलाया जा रहा है, मनरेगा योजना का लाभ उठाने में भारतीय राज्यों का समर्थन करता है ये I F A D, ठीक है। तो डिजाइन और योजना के दौरान सुरक्षा उपायों के माध्यम से भागीदारी में वृद्धि करता है। उसके बाद संस्थागत विकास को प्रोत्साहित करके I F D यह सुनिश्चित करता है कि जो सूक्ष्म सिंचाई बुनियादी ढांचा है और पर्यावरणीय और सामाजिक रूप से टिकाऊ और वित्तीय रूप से बहुत ही व्यवहारिक बनाने के लिए इसका बहुत ही प्रशंसनीय कदम रहता है I F A D, जो भारत में भी सहयोग कर रहा है मनरेगा के थ्रू, ठीक है। यहाँ पे कहा जाता है I F A D ensures that micro irrigation infrastructure is environmentally and socially sustainable and financially viable, ठीक है। तो इसका एक बहुत बड़ा योगदान है, ये चीजें याद रखिएगा, चाहे वो डब्ल्यू एफ पी हो या फिर I F A D. आगे राइटर के द्वारा कहा जाता है कि जलवायु परिवर्तन अनुकूलन एडेप्टेशन, ठीक है, इसमें कहा जाता है एफ ए ओ के द्वारा जो food and agriculture organisation of the United States है, ठीक है, इसको कहा जाता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशन का पार्ट है, ठीक है। तो जल उपयोग दक्षता में सुधार के लिए कृषि खाद्य प्रणालियों और जलवायु स्मार्ट कृषि प्रथाओं के अस्थायी परिवर्तन का भी समर्थन करता है एफ ए ओ, ठीक है। इसने उत्तर प्रदेश में किसान जल विद्यालय कार्यक्रम का समर्थन किया, मतलब कि it supports the farmers water school programme, जिससे कि किसानों को ज्यादा से ज्यादा जागरूक किया जा सके जल के सुरक्षा के लिए। उसमें कहा जा सके कृषि के ऐसे प्रणाली का उपयोग करें जिससे कि जल का भी कम उपयोग हो और आपका कृषि से संबंधित कार्य भी बहुत बेहतर हो, आपका फसल भी बहुत बेहतर तरीके से उगे, ठीक है, प्रोडक्टिविटी ज्यादा रहे, उत्पादकता ज्यादा रहे, तो इसका भी प्रोत्साहन किया गया एफ ए ओ द्वारा। उसी समय कहा जाता है कि आंध्र प्रदेश किसान प्रबंधित भूजल प्रणाली परियोजना, तो यहाँ पे कहा जाता है, तो उत्तर प्रदेश में तो ये सपोर्ट किया है, उसी समय कहा जाता है आंध्र प्रदेश में भी farmers managed ground water system, मतलब कि जो भूमि जल है उसको भी प्रबंधन करने के लिए एक प्रोजेक्ट बनाया गया, जिसमें कहा जाता है कि लगभग सात सूखाग्रस्त जिला में 638 बस्तियों तक इसका ये प्रोग्राम पहुंचा, जिससे कि जो हमारा भूमिगत जल है उसको संरक्षित किया जा सके, जिसमें एक जल विज्ञान निगरानी कार्यक्रम भी शामिल है। इसमें कहा जाता है included a hydrological monitoring programme. ठीक है, आगे कहा जाता है इसी प्रकार आईएफएडी ने अपनी मूल रणनीति में जलवायु परिवर्तन अनुकूलन मतलब कि अडाप्टेशन को सुनिश्चित किया। इसने कृषि के प्रतिकूल प्रभाव को संबोधित करके जलवायु परिवर्तन को कम करने के लिए जलवायु वित्त पोषण का लाभ उठाने और मिट्टी के स्वास्थ्य, जल संसाधनों की बहाली और संरक्षण और आधुनिक विलय में निवेश करके किसानों को मौसम की बढ़ती अस्थिरता के अनुकूल होने में मदद करने के संदर्भ में महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित करता है। तो याद रखिएगा आईएफएडी बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो अभी हमारा निरंतर क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको अडॉप्ट करने के लिए किसानों की बहुत ज्यादा मदद की जा रही है आईएफएडी के द्वारा। ठीक है, आगे कहा जाता है उत्पादन और लचीली उत्पादन प्रणाली और मूल्य श्रृंखला के निर्माण के लिए स्वदेशी ज्ञान प्रणालियों वाली प्रौद्योगिकियां की भी आवश्यकता है। इसमें कहा जाता है by investing in the restoration and preservation of soil health, water resources and merging modern technology with the, यहाँ पे कहा जाता है जो नवीन तकनीक है उसके साथ साथ जो हमारा प्राचीन तकनीक है उसे भी एक साथ समन्वित करके ये प्रणालियां बनाई जा रही है, जिससे कि हम अभी जलवायु परिवर्तन के निरंतर प्रकोप से निपट सके। ठीक है, इसके लिए भी कार्य कर रहा है आईएफएडी, दोनों को समन्वित कर रहा है, जो हमारा प्राचीनतम जो भी प्रथाएं हैं कृषि के लिए और जो नवीन तकनीक है दोनों को समन्वित किया जा रहा है, मिलाया जा रहा है। तो इसी में महाराष्ट्र हो गया, उड़ीसा हो गया, उत्तराखंड हो गया, नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, तो ये सारे जो राज्य हैं इसमें आईएफएडी समर्थित परियोजनाओं में बाजरा सहित जलवायु लचीली बीज किस्में और फसलों को शामिल किया गया और किसानों को बढ़ते जल तनाव से निपटने के लिए जलवायु संवेदनशील कृषि प्रथाओं और मिट्टी प्रबंधन में प्रशिक्षण दिया गया है। तो इसी पे इन कुछ राज्यों में यहाँ पे सहयोग किया गया है आईएफएडी के द्वारा, जिसमें कि इसमें कहा गया है कि climate sensitive agriculture practices and soil management to crop with increased water stress, जहाँ पे पानी की कमी हो गई है उसको समाधान के लिए ये सारे अनेक प्रकार के कार्य किए हैं। ठीक है, आगे राइटर के द्वारा कहा जाता है कि डब्ल्यूएफपी मतलब कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसमें कहा जाता है कि महिलाओं पर ध्यान केंद्रित करते हुए छोटे किसानों के लिए समाधान विकसित करने के लिए ओडिशा सरकार के साथ सहयोग कर रहा है। तो यहाँ पे डब्ल्यूएफपी के साथ एक कोलेबोरेशन किया गया है जिससे कि महिलाओं को भी ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाया जाए कृषि में सहयोग के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ लक्ष्य और भी बढ़ाए गए हैं सरकार के द्वारा, जैसे कि सौर प्रौद्योगिकी के माध्यम से निर्भरता बढ़ाना, जैसे कि जो भी खेती होती है, जो भी पंप लगाए जाते हैं सिंचाई के लिए, तो वो जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी है उस पर निर्भरता घटाकर जो हमारा सोलर एनर्जी है उस पर निर्भरता को बढ़ाने के लिए आगे बढ़ाया जा रहा है, किसानों को जागरूक किया जा रहा है। और जलवायु प्रभाव को प्रबंधित करने में मदद करने के लिए समुदाय आधारित जलवायु सलाहकार सेवाओं की स्थापना करना और बाजार मूल्य श्रृंखला को बढ़ावा देने के लिए भी यहाँ पे कहा जाता है ना कि establish community based climate advisory services, ठीक है, to help manage climate impact and promote a millet value chain that reduce water usage and improve nutrition, ठीक है। यहाँ पे वाटर यूज को भी कम करेगा और जो पोषण तत्व है उसको भी इंप्रूव कर सकेगा। ये सारी चीजें यहाँ पे ऑलरेडी दी गई है, ठीक है। तो आगे यहाँ पे राइटर कहते हैं कि क्या-क्या आवश्यक कदम उठाए जा सकते हैं। तो वैश्विक खाद्य और पोषण सुरक्षा हासिल करने के लिए ठोस निवेश के साथ-साथ राजनीतिक प्रतिबद्धता की भी आवश्यकता है। आवश्यक नीतियों और निवेश को बढ़ावा देना चाहिए। नवीन और सिद्ध प्रौद्योगिकी जो किसानों को अपनी उत्पादकता बढ़ाने में मदद करेगा। जलवायु परिवर्तन के अनुकूल होने पर, जैसे अचानक संकट से निपटने के लिए अनुकूलन बनाना, ठीक है। उसके बाद पर्यावरणीय और सामाजिक रूप से टिकाऊ और वित्तीय रूप से व्यवहार्य सिंचाई और जल प्रबंधन रणनीतियों को बनाने की आवश्यकता है। उसके बाद कृषि उत्पादन के उनके जलवायु पदचिन्ह, मतलब reduce their climate footprints of agricultural production, साथ ही जैव खतरों और पर्यावरण प्रदूषण को भी कम करने के लिए आवश्यक कदम उठाने की बात की जा रही है। स्वच्छता और पेयजल आपूर्ति को ग्रामीण घरों के करीब लाना होगा, ठीक है, मतलब कि ज्यादा से ज्यादा पहुंच सुनिश्चित करना होगा, जिससे कि ग्रामीण क्षेत्रों में भी जल की स्वच्छता को सुनिश्चित किया जा सके, लोगों को जागरूक किया जा सके और जल के दुरुपयोग के प्रति भी वहां पे आसपास लोगों को जागरूक किया जा सके, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में, ठीक है। आगे कहा जाता है कुशल खाद्य और जल पुनर्चक्रण रणनीति को अपनाएं और टिकाऊ और न्याय संगत जल नियमों, प्रबंधन, पहुंच और स्वामित्व के लिए संस्थागत व्यवस्था और क्षमता को मजबूत करें। इसमें आगे राइटर के द्वारा कहा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसियां सोलर फोर, मतलब कि यहाँ पे कहा जाता है the UN food agencies work closely with the government of India, मतलब कि भारत सरकार के साथ ये बहुत ही अच्छे से कार्य कर रही है जो यूएन फूड एजेंसी है, एंड स्टेट गवर्नमेंट और भारतीय राज्य सरकार के द्वारा भी, अनेक राज्य सरकारों के साथ भी इनका कोऑपरेशन चल रहा है, जिससे कि ऑन इनोवेशन सच एज जैसे कि सोलर फॉर रेजिलेंस, उसके बाद सिक्योर फिशिंग, मतलब कि मत्स्य उत्पादन को भी सुरक्षित करने की बात की गई है। उसके बाद and the revival of millets, ठीक है, बाजरे का ज्यादा से ज्यादा उपयोग किया जा सकता है जो रिन्यूएबल एनर्जी बनाने में काम आ सकती है, ठीक है। यहाँ पे वही बात की जा रही है, बाजरा के पुनरुद्धार, और फूड सिक्योरिटी मतलब कि खाद्य सुरक्षा और पोषण की सुरक्षा जैसे अनेक नियमों पे यहाँ पे खाद्य, यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसियां जो है भारत सरकार के साथ कार्य कर रही है, ठीक है, जिससे कि हमारा जो कृषि क्षेत्र है वो ज्यादा से ज्यादा विकसित हो सके, ठीक है। अब देख लेते हैं अगला आर्टिकल। अभी निरंतर यही न्यूज आता रहा है कि इजराइल और हमास के बीच संघर्ष बहुत ही भयावह रूप लिए हुए है अभी वर्तमान समय में, ठीक है। तो मैं इतने दिन से वीडियो नहीं डाल पाया था, लेकिन आप लोग अगर कहेंगे तो मैं इसका पूरा का पूरा हिस्ट्री के साथ दे सकता हूँ, पूरा एक वीडियो में जो दो ढाई घंटे का होगा और सारी चीजें आप बेहतर तरीके से समझ सके, जिससे कि आपको मेंस में आंसर लिखने में बहुत ही आसानी होगी, ठीक है। तो इसमें शुरुआत करते हैं सबसे पहले, जैसे इजराइल का जो हम लोग पहले मैप देख लेते हैं, यहाँ पे इजराइल है, यहाँ पे गाजा, सारी चीजें मैं इसमें समझाने की प्रयास करूंगा। यहाँ पे गाजा स्ट्रिप है, उसके बाद यहाँ पे वेस्ट बैंक है, यहाँ जॉर्डन है, सीरिया है, इजिप्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर के द्वारा कहा जाता है ये जो नुसेबी, इसका ही विश्लेषण किया गया है, ये एडिटोरियल में है, ठीक है। तो इसमें नुसेबी के द्वारा क्या कहा जाता है कि देर सबेर विशेषज्ञ और सैन्य पर्यवेक्षक विश्लेषण करने और यह पता लगाने में व्यस्त हो जाएंगे कि इजराइल राज्य और हमास के बीच, तो हमास क्या है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। तो हमास जो है वो इस्लामी कट्टरपंथी आतंकवादी समूह, इसकी स्थापना जो हुई थी वो गाजा में की गई थी और एक फिलिस्तीनी शरणार्थी शेख अहमद यासीन के द्वारा की गई थी। तो ये चीजें याद रखिएगा, जो हमास है वो इस्लामी कट्टरपंथी आतंकी समूह है, ठीक है, जो मेनली सुन्नी से संबंधित है, याद रखिएगा सुन्नी, ठीक है। और जो इजराइल है यहाँ पे जूइश रहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा जूइश लगभग 73.8% है। तो ये दोनों चीजें याद रखिएगा। तो यहाँ पे यही कॉन्फ्लिक्ट है, और भी बहुत सी चीजें कंप्लीट है। मेनली यहाँ पे तीन रिलीजन्स का उदय हुआ है, यहाँ पे क्रिश्चियन का भी उदय हो गया है, उसके बाद यहाँ पे मुस्लिम लोग का भी उदय हुआ है और ज्यूइश का भी उदय हुआ है। तो इसी कारण ये बहुत ही विवादित क्षेत्र है, ये इन लोगों का सबसे पवित्र भूमि है और इसी के लिए लड़ाई होता रहता है, जेरूसलम जो क्षेत्र है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसमें राइटर कहते हैं कि इजराइल राज्य और हमास के बीच यह युद्ध किसने जीता, इसी पे बहस किया जाएगा, ऐसा राइटर कह रहे हैं। फैसले सर्वसम्मति नहीं होंगे, बहुत से लोग कहेंगे कि इजराइल जीता और बहुत से लोग कहेंगे हमास जीता। तो फैसले सर्वसम्मति में नहीं होंगे और बड़े पैमाने पर विशेषज्ञों के व्यक्तिगत और राष्ट्रीय पूर्वाग्रह, उनके अपने राज्य के पूर्वाग्रह भी इसके द्वारा निर्देशित होंगे, लेकिन कौन हारा इस पर कोई मतभेद नहीं होगा, नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इजराइल से हमास कमजोर है, क्योंकि ये एक समूह है और इजराइल जो है वो एक देश है, क्लियर सी बात है। लेकिन अभी वर्तमान समय में बहुत से मुस्लिम कंट्री जो है वो हमास को सपोर्ट कर रहे हैं और वहीं इजराइल को यूएस और जो यूरोपियन कंट्री है ये भी सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है।
तो ये देख सकते हैं अभी वर्तमान समय में जो कॉन्फ्लिक्ट का समय है, तो ये चारों तरफ जो है जितने भी रेड रेड हैं वो इसराइल के डिफेंस फोर्सेज और एयर स्ट्राइक्स हैं, और जितने भी क्लैश जहाँ पे देखिए ये सारे क्षेत्र जो है यहाँ पे मुठभेड़ हो रहे हैं हमास और इसराइल के बीच में, ठीक है। तो यही सारी चीजें यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं। उसके बाद सबसे बड़ी बात है यहाँ पे जीते चाहे कोई, चाहे हमास जीते चाहे इसराइल जीते, लेकिन समस्या जो है वो निर्दोष लोग जो है उनकी सबसे ज्यादा समस्या है और उनकी बहुत ज्यादा संख्या में जान जा रही है। आगे इसी पे कहा जाता है कि खुफिया तंत्र की पूर्ण विफलता, जो यूएसए का खुफिया तंत्र था उसकी पूर्ण विफलता की बात की गई है राइटर के द्वारा। तो शनिवार 7 अक्टूबर 2023 को इजराइल में कई स्थानों पर हमास के बमबारी, क्रूर और एक साथ हमले ने इजराइल और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को स्तब्ध कर दिया। इस ऑपरेशन के बारे में इजराइल को कैसे पता चला, यह सवाल इस तथ्य को रेखांकित करता है कि यह इजराइल के साथ साथ यूएसए की ओर से खुफिया जानकारी की पूरी विफलता थी। जाहिर है कि जब युद्ध चल रहा हो तो यहाँ के अधिकारी इस मामले पर बात करने से कतराएंगे और इसमें कोई शक नहीं कि जब जांच पूरी हो जाएगी और प्रकाशित हो जाएगी तो कई गिरे हुए लोग, मतलब कि फॉल्स गाइज का मतलब होता है कि आसानी से लोग धोखा खाने वाले, ठीक है, बहुत से लोग बिक चुके हैं, इसी को कहा जाता है फॉल्स गाइज, मिल जाएंगे जब ये युद्ध खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रथम दृष्टि में कहा जाता है राइटर के द्वारा कि हमास ने बेहतर प्रदर्शन किया ऐसा प्रतीत होता है। यह तथ्य है कि इजराइल को युद्ध की घोषणा करनी पड़ी और हमास के लिए मनोबल बढ़ने वाला है, जिस, जिसके कारण अभी वर्तमान समय में इजराइल जो है वो युद्ध के लिए घोषणा कर दिया है। जहां तक हमास का सवाल है, उसने अपनी स्थापना के बाद से ही खुले तौर पर इजराइल के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। जब यह लेखक उन्नीस सौ संतानवे से निन्यानवे तक गाजा में रहता था, नुसेबीह की बात की जा रही है, तो ज्यादातर लोगों को यकीन था कि हमास के निर्माण में इजराइल का कुछ लेना देना था, ठीक है, मतलब कि उसके निर्माण में भी इजराइल कहीं ना कहीं शामिल था। तो इजराइल की शक्तिशाली राज्य जो इस क्षेत्र की सबसे मजबूत शक्ति है को अपने युद्ध कैबिनेट के फैसले के माध्यम से आधिकारिक तौर पर युद्ध की घोषणा करनी पड़ी, क्योंकि अचानक से हमास ने पूरे क्षेत्र में इजराइल के युद्ध करना शुरू कर दिया, बमबारी करना शुरू कर दिया, जिससे कि निर्दोष लोगों की बहुत बड़ी क्षति हुई। तो यह हम-, हमास के लिए गौरवान्वित क्षण था, ठीक है, बहुत ही सुखद था। तो अतीत में रॉकेट बौछार उसी दिन समाप्त हो जाता, मतलब कहा जाता है कि पहले भी बहुत बार हमास द्वारा इजराइल पे युद्ध के लिए आगे बढ़ा गया कदम, लेकिन क्या होता था कि जो हमास है उसके पास उतनी शक्ति नहीं होती थी, सैन्य शक्ति नहीं थी, वो दिन भर में ही उसका जितना भी असला बारूद होता था जो भी झगड़े के लिए सामान होता था वो दिन भर के लिए ही रहता था, उसका समाप्त हो जाता था और दिन के अंत तक इजराइल अपने घोषित उद्देश्य को प्राप्त कर लेता था, आसानी से इजराइल उसे दबा देता था। लेकिन वर्तमान समय में समस्या यह है कि बहुत से मुस्लिम कंट्री उसे सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए ये युद्ध ज्यादा समय तक चलने की आशंका है। तो वर्तमान संघर्ष में हमास कई दिनों तक अपने रॉकेट हमलों को जारी रखने में कामयाब रहा। इससे इजराइल पर बेहद भारी अभूतपूर्व हताहत हुए, जिसके परिणाम स्वरूप कई बहुत बड़ी संख्या में जाने गई, कई घायल हुए और गाजा के आसपास की आबादी का एक बड़ा पैमाना, बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो माइग्रेट किया है। अभी हम लोगों ने गाजा का मैप देखा था, ठीक है, तो बहुत बड़ा हिस्सा जो है गाजा क्षेत्र से लोग दूसरे स्थान पर चले गए। तो दुनिया ने इजराइल में निर्दोष पुरुष, महिला और बच्चों पर हमास द्वारा अकथनीय क्रूरता देखी, जो निंदा के योग्य है। लेकिन हमास को अपनी उपलब्धि पे गर्व है। हमास जो ऐसा किया है कि इजराइल को लगातार इस युद्ध में घसीट लिया और उसके बाद इसको लंबे समय तक संघर्ष के लिए मजबूर किया, तो ये इस क्षण को हमास जो है अपनी उपलब्धि बता रहा है, ठीक है, उसे गर्व कर रहा है। तो यह तथ्य कि कई फिलिस्तीनी नागरिकों ने अपनी जान गंवा दी, हमास को बहुत अधिक चिंता नहीं है, मतलब कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि बहुत से फिलिस्तीनी नागरिक ने भी हमास के तरफ से लड़ने में जान गंवा दी, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे शहीद घोषित कर दिया, बस उसे अपना लक्ष्य प्राप्त करना है, जबकि यह लक्ष्य मिलना बहुत ही नामुमकिन है। आगे कहा जाता है कि हमास ने फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, विशेष रूप से फतह पार्टी द्वारा शासित रामल्ला में फिलिस्तीनी प्राधिकरण मतलब ट्रिब्यूनल को लगभग एक बड़ा झटका दिया। फिलिस्तीनी प्राधिकरण के अध्यक्ष महमूद अब्बास की स्थिति अस्थिर हो गई है। तो यहाँ पे ये भी याद रखिएगा, जो फिलिस्तीनी ट्रिब्यूनल है उसके अध्यक्ष जो है महमूद अब्बास की भी स्थिति खराब हो गई है हमास के अभी इजराइल में युद्ध करने के कारण, तो उन्हें इस्तीफा देना भी पड़ सकता है। वेस्ट बैंक में हमास का जनाधार कई गुना बढ़ गया है, मतलब कि जो हमास है बहुत बड़ी संख्या में लोगों को लेकर आया है, खासकर वेस्ट बैंक में, ठीक है। इसके अलावा अरब स्ट्रीट पर हमास के लिए समर्थक बढ़ गए, मतलब कि अरब स्ट्रीट जो अरबी क्षेत्र है वहां पे भी हमास के समर्थक की संख्या बढ़ गई। तो क्या यह भी संभव नहीं है कि हमास ने जिस तरह से इतनी अच्छी तरह से समन्वित कार्रवाई को अंजाम दिया है, उसके लिए कुछ पश्चिमी देशों के बीच गुप्त अघोषित प्रशंसा होगी, चाहे कितनी भी अनिच्छा हो। तो यहाँ पे ये बातें राइटर कह रहे हैं कि ये जो अभी उपलब्धि हासिल की है, उपलब्धि क्या मतलब कि ये एक आतंकी संगठन है, वो किसी का नहीं है, किसी कल्याण के बारे में नहीं सोचता है, ठीक है, वो बस एक अपने धार्मिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए ये सारे संगठन कार्य करते हैं। तो यहाँ पे कहा जाता है कि जो ये इतना बड़ा हमला हुआ है हमास पे, तो क्या बहुत से पश्चिमी देश जो हैं वो भी इसकी प्रशंसा कर रहे हैं?
तो यहाँ पे आगे कहा जाता है कि सैन्य दृष्टि से निसंदेह इजराइल जो है वो मजबूत है। रिपोर्ट से पता चलता है कि इजराइल ने अपना लक्ष्य हमास को रोकने का नहीं बल्कि उसे जड़ से समाप्त करने का किया है। तो ये देखना बाकी है कि इस उद्देश्य को कैसे हासिल किया जाए। क्या इजराइल गाजा में जमीनी अभियान चलाएगा, मतलब कि मिलिट्री फोर्सेज? तो यह एक विशाल अभियान होगा जिसमें हजारों सैनिकों और दर्जनों टैंक शामिल होंगे। दोनों पक्षों में हताहतों की संख्या में भारी वृद्धि होगी। कोई यह मान सकता है कि इजराइल जो है गाजा पट्टी पर भौतिक रूप से दोबारा कब्जा नहीं करना चाहेगा, क्योंकि यह एक तरह का मौत का जाल हो सकता है। क्योंकि अगर वहां पे कब्जा नहीं कर पाएगा तो आगे भी ये हमास लोग इजराइल के क्षेत्र में बढ़ते जाएंगे, जिसके लिए इजराइल का प्रभुत्व खतरे में आ जाएगा। तो इस युद्ध में कौन हारा, यहाँ पे राइटर कहते हैं यही सवाल सबसे बड़ा है कि इस युद्ध में कौन हारा, ये बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे क्लियर कहा जाता है कि जो दोनों देश के लोग हैं ना, चाहे वो फिलिस्तीन के हों या फिर इजराइल के, दोनों देश के जो नागरिक हैं वे हारे। ठीक है, निर्दोष नागरिक नागरिकों को दोनों पक्ष के नेताओं की रक्त पिपासुता, जिसे कहा जाता है ब्लड थ्रस्टीनेस, ठीक है, मतलब कि खून की प्यास की भारी कीमत चुकानी पड़ी। इसका मतलब यह नहीं कि कोई दोनों पर समान दोष लगाने का सुझाव दे रहा है, लेकिन यह निर्विवाद है कि युद्ध की कीमत जो है वो आम लोगों को चुकानी पड़ेगी। आगे कहा जाता है कि भारत सरकार ने भी इजराइल का पूर्णतः सपोर्ट किया है। तो भारत सरकार ने इजराइल के पीछे अपना पूरा समर्थन झोंक दिया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि उसने ऐसा किया है हमास के हमले की क्रूरता से। भारत हमेशा से आतंकवाद के विरुद्ध रहा है, इसके कारण ही इजराइल और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इजराइल जो है वो मिड ईस्ट के क्षेत्र के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक लोकेशन है। तो भारत का निरंतर इसका संबंध बेहतर है, इसके लिए ही भारत सरकार ने इजराइल का सपोर्ट किया। तो हमास के हमले की क्रूरता से आश्वस्त है, लेकिन यह भी विश्वास है कि इस रुख से अरब देशों के बीच थोड़ा भी नकारात्मक प्रभाव नहीं, मतलब कि अगर भारत सपोर्ट उतना ही कर रहा है जिससे कि अरब देश जो सुन्नी कंट्रीज हैं उन पर कोई भी नकारात्मक प्रभाव न पड़े भारत और अरबी देशों के संबंध के बीच में। तो यहाँ कहा जाता है लंबे समय से पश्चिमी एशिया और अन्य जगहों पर सत्तारूढ़ प्रतिष्ठान जो इसराइल के साथ संबंध को सामान्य बनाना चाहते हैं, मतलब कि जैसे अभी सऊदी अरब और इसराइल के बेहतर संबंध होने की चर्चा चल रही थी, लेकिन उसका एक ही कांटा था जो अभी वर्तमान समय में फिर से आ गया, हमास, ठीक है, जो उन्हें बेहतर जरूरी तकनीक और निवेश के अवसर प्रदान कर सकते थे अगर सुन्नी देशों के साथ इसराइल के संबंध बेहतर हो जाते। इसके लिए ही चीन और यूएसए लगातार मध्यस्थता करा रहा था जिससे कि यहाँ पे संबंध बेहतर हो सके। तो किसी को यह भी नहीं भूलना चाहिए कि कुवैत ने 1990 के दशक की शुरुआत में लगभग एक लाख फिलिस्तीनी को निष्कासित कर दिया था, क्योंकि अराफात ने पहले खाड़ी युद्ध के दौरान सद्दाम हुसैन का पक्ष लिया था। तो ये भी चीजें याद रखने की है कि कुवैत ने लगभग एक लाख फिलिस्तीनियों को निष्कासित किया था।
अरब सरकारें फिलिस्तीनी मुद्दे पर कुछ भी नहीं करना चाहती, लेकिन उनके नागरिक जो हैं, जो अरबी नागरिक हैं, उन्हें इजराइल के साथ रिश्ते सामान्य करने की अपनी इच्छा पर पुनर्विचार करने के लिए बाध्य होना पड़ा। मतलब कि वहाँ के जो नागरिक हैं वो चाहते हैं कि अरबी देश और इजराइल के बीच में संबंध बेहतर हो जाए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा देश का विकास हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा नवीनतम तकनीक लाया जा सके देश में, खासकर अरबी देशों में। ठीक है, यही बातें यहाँ पे कही जा रही है। इसके अलावा इसराइल के लिए इस तरह के स्पष्ट समर्थन को वाशिंगटन में भी पसंद नहीं किया जाएगा। भारत एक बार भी बाढ़ पर नहीं बैठा, मतलब कि भारत जो होता है वो पूर्णतः सपोर्ट किसी का नहीं करता, मतलब कि सिटिंग ऑन द फेंस। तो ये कुछ बातें याद रखिएगा, सिटिंग ऑन द फेंस का मतलब होता है तटस्थ रहना, जैसा कि यूक्रेन युद्ध में था। तो भारत पीछे से तो इजराइल का सपोर्ट कर रहा है, लेकिन वो सामने आकर फ्रंट में सपोर्ट नहीं करा, जिस तरह अभी इंग्लैंड ने कहा, ठीक है, यूक्रेन ने कहा, इजराइल का सपोर्ट कर दिया। तो साड़ी नुसेबी एक प्रख्यात फिलिस्तीनी बुद्धिजीवी है, जिन्होंने, जिसके बारे में इस पूरे आर्टिकल में कहा गया है। तो याद रखिएगा, साड़ी नुसेबी जो एक प्रख्यात फिलिस्तीनी बुद्धिजीवी हैं, कार्यकर्ता हैं और एक सच्चे गांधीवादी हैं। तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी है, अगर दुनिया में कोई है, if there is one in the world, ने एक असाधारण पुस्तक लिखी है जो 2011 में प्रकाशित हुई थी और जिसका नाम था फिलिस्तीनी राज्य के लायक क्या है। ठीक है, तो ये चीजें याद रखिएगा, इस पुस्तक का नाम था फिलिस्तीनी राज्य के लायक क्या है। इस पुस्तक में कहा जाता है नुसेबी के द्वारा कि उनका तर्क है कि राज्य जो है वो लोगों के लिए है, न कि इसके विपरीत। तो राज्य का प्राथमिक कर्तव्य, जो सर, वहाँ के सरकार है उसका प्राथमिक कर्तव्य है अपने नागरिकों की रक्षा करना और उन्हें विकास, समृद्धि, पारिवारिक जीवन का आनंद लेने और देश के भीतर स्वतंत्र रूप से घूमने का सक्षम बनाना, इसी परिस्थितियां उत्पन्न करना जिससे कि ये सारी चीजें सक्षम हो सके। ठीक है, यहाँ पे लेकिन वर्तमान समय में अभी वहाँ पे संघर्ष हो रहा है और लगातार फिलिस्तीन में इस तरह के माहौल बने रहते हैं। तो इसी पे ये राइटर नुसेबी जो है वो लिखे हैं कि फिलिस्तीनी जो है वो किस तरह का राज्य है, उसे क्या करना चाहिए। ठीक है, हालांकि सरकार में सत्तारूढ़ समूह जो मुख्य रूप से सत्ता में बने रहने में रुचि रखते हैं, उनका बस एक ही मकसद होता है कि वो मुख्य रूप से सत्ता में बने रहें। देश को बचाने के लिए लोगों को अपने जीवन का बलिदान देने के लिए प्रेरित करने की हद तक मजबूत देशभक्ति का उत्साह पैदा करते हैं। ये सारे नेता जो होते हैं वो लगातार लोगों को भ्रमित कर कर वो देश के नाम पे इस तरह के जो संघर्ष है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शामिल होने के लिए प्रेरित करते हैं। लेकिन और यह महत्वपूर्ण है कि यदि राज्य जन जानता है, अगर सरकार जानता है कि वह अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर सकता, मतलब वो कभी भी इजराइल को हड़प नहीं सकता, क्लियर सी बात है, तो और न ही कर सकता है और नहीं कर पाएगा, फिर भी अपने उद्देश्य पर कायम है, तो नुसेबी के अनुसार यह अनैतिक और अनैतिक रूप से कार्य है। तो राज्य को किसी ऐसे उद्देश्य के लिए जानबूझकर इतनी सारी जिंदगियों का बलिदान देने का क्या अधिकार है जिसे वह सरकार जानता है कि यह प्राप्त करने योग्य नहीं है, ये प्राप्त नहीं हो सकता है। तो राज्य के लिए अपने युद्ध उद्देश्य को कमजोर करना और समझौता करना अनिवार्य होगा। तो इसके लिए यहाँ पे सुझाव दिया जा रहा है नुसेबी के द्वारा कि उससे अच्छा है कि कुछ चीजों पे समझौता की जानी चाहिए। चल रहे युद्ध के मामले में नुसेबी के विश्लेषण से पता चलता है कि इजरायली सरकार और हमास दोनों जानते हैं कि वे अपने संबंधित लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकते। जैसे कि इसराइल जो है वो चाहता है कि हमास को जड़ से समाप्त कर दे और हमास जो चाहता है कि इसराइल का नामो निशान मिटा दे, और ये दोनों ही लक्ष्य पूर्णतः असाध्य है, ठीक है, साधा नहीं जा सकता। तो हमास इस बात से अवगत है कि इजराइल राज्य को कभी भी नष्ट नहीं किया जा सकता है या समुद्र में नहीं ढकेला जा सकता है, जैसा कि वे जानते हैं। और इजराइल समान रूप से जानता है कि हमास के पीछे की विचारधारा को समाप्त नहीं किया जा सकता, नहीं हमास को एक इकाई के रूप में समाप्त किया जा सकता है। इस प्रकार दोनों पक्ष अनैतिक एवं अनैतिक आचरण कर आम नागरिकों की मौत के मुंह में ढकेल रहे हैं। मतलब कि जब दोनों जानते हैं फिर भी आम नागरिकों को मौत के मुंह में क्यों ढकेल रहे हैं। तो जनता के बीच युद्ध का उत्साह इतना गहरा हो गया है कि उसे इस बात का एहसास ही नहीं है कि राज्य द्वारा उसकी और देश की गौरव की खातिर उनका शोषण किया जा रहा है। ये बातें नुसेबी के द्वारा कही जा रही है। तो यहाँ पे नुसेबी भारत और पाकिस्तान के बीच में जो कश्मीर का मुद्दा है इसे भी उठाते हैं। यहाँ पे कहते हैं कि क्या नुसेबी के तर्क को कश्मीर समस्या पर लागू किया जा सकता है। भारत और पाकिस्तान में एक के बाद एक आने वाली सरकारें जानती हैं कि वे अपने अधिकतमवादी उद्देश्य को हासिल नहीं कर सकता। भारत की ओर से पाकिस्तान अधिकृत उपयोग के पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पर कब्जा करना और पाकिस्तान की ओर से पूरे कश्मीर या कम से कम घाटी पर कब्जा कब्जा करना, ये दोनों ही लक्ष्य साधे नहीं जा सकते। इसलिए नुसेबी के तर्क को लागू करना और इन उद्देश्यों पर कायम रहना अनैतिक और अनैतिक होगा। ठीक है, क्या कुछ समझौता शायद कुछ साल पहले दोनों पक्षों द्वारा तैयार किए गए चार सूत्री फॉर्मूले की तर्ज पर पुनर्जीवित और गंभीरता से पुनर्विचार नहीं किया जाना चाहिए। यहाँ पे राइटर द्वारा कहा जा रहा है नुसेबी के द्वारा कि इजराइल और फिलिस्तीन के द्वारा कुछ समझौता किया जाए जो पहले भी किया गया था, और भी नए नए पॉइंट्स को रखा जाए और प्रयास किया जाए कि इस अशांति को समाप्त किया जा सके। ठीक है, तो यही सारी बातें थी इस आर्टिकल में। अब देख लेते हैं अगला आर्टिकल। इसमें कहा जाता है कार्यबल।
Closing the gender pay gap in the workforce, मतलब कि कार्यबल में लैंगिक वेतन अंतर को कम करना चाहिए। ठीक है, जब महिलाएं जो है वो श्रम शक्ति से अनुपस्थित थी तो ऐसा इसलिए था क्योंकि वे घर पर बच्चों को संभाल रही थी। जब उन्हें पुरुष की तुलना में कम वेतन दिया जाता था तो इसका कारण यह था कि उनकी जो शिक्षा थी वो पुरुषों की तुलना में कम थी, या यूं कहें कि आर्थिक रूढ़िवादिता, रूढ़िवादिता का मुद्दा बहुत ज़्यादा है खासकर लैंगिक असमानता के कारणों में। ठीक है, तो इसको उठाया गया उन्नीस सौ बानवे के नोबेल पुरस्कार विजेता गैरी बेकर के द्वारा। ठीक है, तो इसे आगे कहा जाता है जब बेट्री फ्रीडन ने उन्नीस सौ तिरसठ में कॉलेज शिक्षित महिलाओं के बारे में लिखा जो घर पर रहने वाली माताओं से निराश थी, तो उन्होंने कहा कि उनकी समस्याओं का कोई भी नाम नहीं है। याद रखिएगा बेटी फ्रीडन, ये सारी जो वुमेन संबंधित क्वेश्चंस आते हैं ना खास के एथिक्स में या एसे में, तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग वहां पे यूज कर सकते हैं जिससे कि आपका आंसर और ज्यादा बेहतर हो सकता है। ठीक है, तो 2023 के अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार विजेता क्लाउडिया गोल्डिन ने अपनी समस्या को नाम और आवाज देने में आधी सदी बिता दी। मतलब कि ये कहा जाता है कि अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार विजेता जो थी क्लाउडिया गोल्डिन, मतलब कि गोल्डिन जो थी वो महिलाओं को सम्मान दिलाने के लिए आधा सदी लगा दी उस पर रिसर्च करते करते। उन्होंने कृषि से लेकर विनिर्माण और सेवाओं तक अमेरिकी अर्थव्यवस्था के विकास का वर्णन किया और कहा कि जैसे जैसे आर्थिक उत्पादन घर से कारखानों की ओर बढ़ा, महिलाओं को बाजार की गतिविधियों से बाहर रखा गया। ऐसा तब तक नहीं था जब तक कि कार्यालयों, स्कूलों और अस्पतालों में कारखानों की तुलना में महिलाओं को अधिक नौकरियां नहीं मिलनी शुरू हुई थी। ठीक है, ऐसा तब होने शुरू हो गया जब यहाँ पे जैसे स्कूल हो गया, यहाँ पे महिलाओं को नौकरियां दी जाने लगी। हालांकि जब महिलाएं बड़ी संख्या में कार्यबल में शामिल हुई, शैक्षणिक उपलब्धि में पुरुषों से आगे निकल गई, महिलाएं नौकरी में एकत्रित नहीं हुई और बच्चे पैदा करने के लिए श्रम बल से बाहर नहीं निकली, तब भी महिलाएं पुरुष की तुलना में कम कमाती रही। मतलब कि कहा जाता है जब महिलाएं प्रयास की कि पुरुषों के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके, हर एक क्षेत्र में उतना ही कार्य कर सके, न कोई एक्सक्यूज ली महिलाओं का होने का, उसके बाद बच्चा पैदा करने के समय में भी वे प्रयास की कि वो श्रम बल का हिस्सा रहे, फिर भी महिलाओं का जो वेतन था वो पुरुषों की तुलना में कम था। तो इसके कारणों पे डिस्कस किया जा रहा है जो 2023 के अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार विजेता हैं क्लाउडिन गोल्डिन। ठीक है, तो इसी पे आगे कहा जाता है प्रोफेसर गोल्डिन ने तर्क दिया कि यह नुकसान उन नौकरियों को लेने में असमर्थता के कारण है जिसमें सभी उपभोग करने वाले जिम्मेदारियां शामिल है। तो इसमें माता-पिता की जिम्मेदारियां, यहाँ पे कहा जाता है कि जब पेरेंट्स बनते हैं तो इसमें पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जिम्मेदारियां ज़्यादा हो जाती है। महिलाओं के लिए लंबे समय तक काम करने अनियमित कार्यसूची वाली नौकरियों को करना कठिन बना देती है। तो यही बात है, कहा जाता है जब पेरेंट्स बनते हैं तो पुरुष तो सही तरीके से अपना कार्य करते हैं, महिलाओं के बहुत से कॉम्प्लिकेशंस होते हैं शारीरिक, और भी बच्चा को कम से कम एक साल तक बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होती है, इसलिए उनकी अनियमितता बढ़ जाई जाती है और जो कार्य बल में कंसंट्रेशन होता है, फोकस होता है, वो कम हो जाता है। तो यहीं पे कहा जाता है, तो इसी के कारण जैसे कि देर रात तक जो मीटिंग्स होते हैं, बैठकें होती हैं, जिसके कारण मोटा बोनस मिलता है, पदोन्नति मिलता है, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशंस मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ों में महिलाएं इसलिए पिछड़ जाती है क्योंकि ये बच्चों के पालन पोषण के साथ असंगत हो जाता है और जोड़े का फिर एक अपना गोल हो जाता है कि चलो अब यहाँ पे मेल फीमेल का बात खत्म हो जाता है और दोनों कपल मिलके चाहते हैं कि उनका जो एवरेज इनकम है, फैमिली इनकम है, वो ज़्यादा बढ़ाया जाए। और जोड़ा एक साथ ही अक्सर एक हाई प्रोफाइल करियर की कीमत पर भी धीमे और सुरक्षित ट्रैक पर जाना चुन लेता है। मतलब कि यहाँ पे कहा जाता है कि जो महिला होती है वो मम्मी ट्रैक कहा जाता है, जो सुरक्षित हो। हालांकि महिलाओं को इस धीमे रास्ते को चुनने की जरूरत नहीं है। लैंगिक विचारधाराएं जो हैं वो अक्सर कपल्स जोड़े को महिलाओं को अतिरिक्त पारिवारिक जिम्मेदारियां सौंपने के लिए प्रेरित करती है, जबकि पुरुष अपने करियर पर ध्यान केंद्रित करने के लिए स्वतंत्र रहता है। तो यही सारी बातें की जा रही है कि क्यों महिलाओं को कम प्रोत्साहन मिलता है, ठीक है, पदोन्नति मिलती है, और यहाँ पे और भी नेचुरल कारण भी है, जैसे महिलाएं जो बच्चा पैदा करती है, ये सारी चीजें, ठीक है। तो आगे कहा जाता है जो प्रोफेसर गोल्डिन, जिन्हें अभी पुरस्कार मिला इकोनॉमिक्स में, ठीक है, नोबेल पुरस्कार, तो वो कहती हैं कि इसमें जो है वो लालची काम भी ज़्यादा कारगर है, मतलब कि ग्रीडी वर्क। तो प्रोफेसर गोल्डिन कहते हैं कि इस असमानता के लिए लालची काम को जिम्मेदार ठहराया गया है, मतलब कि महिलाएं उतना कार्य नहीं कहा जा कर सकती। जैसे भी कहा जाता है कोई कंपनी अगर है तो तीन लोग हैं वो नियमित कार्य करते हैं, उसे चुनने की जगह पे दो लोग जो हैं वो कितना भी कार्य कर सकते हैं एक दिन में बीस घंटा, तो उसे ज़्यादा चुनेगा, ठीक है। तो यही बातें यहाँ पे कही जाती है कि जो उच्च वेतन, बड़े बोनस और स्टॉक विकल्प और तेजी से पदोन्नति से पुरस्कृत श्रमिकों से असाधारण प्रयास की मांग करता है। आज की कंपनियां ऐसी ही हैं कि वो जल्दी से जल्दी अपने टारगेट को पूरा कर सके। तो बढ़ती आय असमानता के कारण जो जोड़े घर के भीतर लैंगिक समानता को त्याग देते हैं और विशेषज्ञता के माध्यम से पारिवारिक आय को बढ़ाने पे ध्यान केंद्रित करते हैं। इसी के लिए महिलाएं जो है वो घर पे रह जाती है और पुरुष जो है ये लालची कार्य ओवर टाइम करने लगते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि उनका फैमिली इनकम इंक्रीज हो सके। तो कुछ मायनों में प्रोफेसर गोल्डिन का काम जो है वो जूलियट स्कोर के साथ मेल खाता है, जिन्होंने अपनी पुस्तक द ओवरवर्ल्ड अमेरिकन के तर्क पर दिया है कि नियमित रूप से काम, यहाँ पे अभी मैं एग्जांपल वही समझाया था कि नियमित रूप से काम करने वाले तीन श्रमिकों की तुलना में लंबे समय तक काम करने वाले दो कर्मचारियों का काम पर रखना कंपनी के लिए कहीं अधिक फायदेमंद था, क्योंकि इससे जो होता है वो स्वास्थ्य बीमा, कार्यस्थल का खर्च और कर्मियों के सेवाओं के रूप में लागत कम हो जाता है, ठीक है। तो इसी कारण कंपनियां चाहती है कि वो उन लोगों को सिलेक्ट करें वो ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरी कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा लंबे समय तक कार्य कर सके। हालांकि भारत में महिलाओं का जो रोजगार दर है वो कम बनी हुई रही है। प्रोफेसर गोल्डस्टीन की टिप्पणी के आधार पर सेवा क्षेत्र की वृद्धि से महिलाओं के लिए ऐसी नौकरियां मिलनी चाहिए जो विनिर्माण क्षेत्र द्वारा प्रदान नहीं की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फायदे हो सकते हैं, जो महिलाएं घर में भी है वो वर्क फ्रॉम होम कर सकती है, खासकर सर्विस सेक्टर से। बढ़ती शिक्षा से उनकी रोजगार क्षमता भी बढ़नी चाहिए और घटती प्रजनन क्षमता से महिलाओं का समय खाली होना चाहिए। लेकिन हम इन आकस्मिक परिस्थितियों का लाभ कैसे उठा सकते हैं? तो आगे राइटर कहते हैं कि पर्यावरण को पुनः आकार देना चाहिए, जबकि घरेलू काम और बच्चों की देखभाल में पुरुषों की बढ़ती भागीदारी। अभी वर्तमान समय में समाज बदल रहा है, ठीक है, अब लोग ज्यादा से ज्यादा कोऑपरेट कर रहे हैं महिलाओं का, ठीक है। तो हमें काम और सामाजिक माहौल दोनों को फिर से आकार देने के तरीके भी खोजने होंगे ताकि वे पुरुष और महिलाओं दोनों के लिए कार्य जीवन संतुलन विकसित करने में सहायक हो सके। और इसका मतलब यह भी है कि इसकी जो कार्य संरचनाएं हैं, जो श्रमिकों के कार्य हैं, मतलब कि जो वर्किंग आवर हैं, उसे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं किया जा सके। ऐसा कहा जाता है ना कि कोई व्यक्ति 24 घंटे नहीं पढ़ सकता। मान लीजिए 20 घंटे ही आप व्यवहारिक मान लेते हैं, तो कितने दिन आप 20 घंटे पढ़ेंगे? एक दिन, दो दिन, उसके बाद तो फिर आपका जो एवरेज है वो भी खराब हो जाएगा। तो यही बात यहाँ पे कहा जाता है कि श्रमिकों के समय का सम्मान करती हो और बहुत लंबे समय के घंटों पर जोर न दिया जाए, जिससे कि महिलाओं का भी वर्क फोर्स में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो सके। इससे सामाजिक और आर्थिक दोनों अर्थ निकलते हैं। तो स्टैनफोर्ड के अर्थशास्त्री जॉन पेनकेबल ने दिखाया है कि लंबे समय तक काम करने का मतलब अधिक उत्पादकता नहीं है। यहाँ पे ये याद रखिएगा, स्टैनफोर्ड के जो अर्थशास्त्री हैं जॉन पेनकेबल, तो याद रखिएगा, इन्होंने कहा है कि लंबे समय तक कार्य करने से उसकी उत्पादकता नहीं बढ़ती और कुछ नौकरियों में ज़्यादा समय तक कोई कार्य करते रहने से ऐसा नहीं है कि वो कार्य प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी और गलतियां होने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए कहा जाता है अगर आप पढ़ाई भी करें तो लगातार पाँच घंटे पढ़िए तो उसमें प्रोडक्टिव मात्र एक से डेढ़ घंटे ही होगा, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता है कि आप 45 मिनट करके ही पढ़ा कीजिए, थोड़ा सा पाँच मिनट का ब्रेक लें, जिससे कि आप रिफ्रेश हो जाएं और आपका जो सीखने का जो क्षमता है वो प्रभावित ना हो। ऐसे किताब पढ़ रहे हैं लेकिन आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यही बात यहाँ पे कहा जाता है कि उत्पादकता नहीं होती है, लेकिन अगर हमें लालची कार्यस्थल पर लगाम लगाने की जरूरत है, यहाँ पे कहा जाता है कि ये जो प्रलोभन दिया जाता है ओवर टाइम का, इसे लगाम लगाने की आवश्यकता है। इसके लिए एक निश्चित पॉलिसी बनाई जाए तो हमें विभिन्न संस्थानों पर भी लगाम लगाने की आवश्यकता है जो हमारे अधिक से अधिक समय की मांग करते हैं। इसमें वे स्कूल भी शामिल हैं जो होमवर्क और शहरी विकास की निगरानी के लिए माता-पिता पर निर्भर हैं, जो कार्यस्थलों से दूर घर रखते हैं। जब तक हम इन सहायक संस्थानों का निर्माण नहीं कर पाते तब तक श्रम बाजार के परिणामों में व्यापक लिंग अभिसरण के लिए अंतिम अध्याय लिखना कठिन होगा। मतलब कहा जाता है जब तक इन सारी चीज़ों पे हम लोग एक निश्चित नीतियां नहीं बना पाते हैं तब तक लिंग अभिसरण मतलब कि दोनों पूरा लिंग समानता हो जाए तो इसके लिए अंतिम लाइन लिखना बहुत ही कठिन है, उसका निष्कर्ष निकालना कठिन है। तो सबसे पहले इस पे कार्य करने की आवश्यकता है जिससे कि पुरुष और महिला दोनों की समानता सुनिश्चित की जा सके समाज में, जिसकी क्लाउडिंग गोल्डिन इनकी दृढ़ता से वकालत कर रही है यही सारी चीज़ों की, कि पहले इन सारी चीज़ों पे एक निश्चित कड़ी पॉलिसी बनाने की आवश्यकता है जिससे कि असमानता जो है, लैंगिक असमानता, उसको समाप्त किया जा सके। ठीक है, अब देख लेते हैं अगला आर्टिकल। इसमें मेनली कहा जाता है कि केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में साइंटिस्ट को रिटायरमेंट का जो एज है उसे पैंसठ वर्ष करने की बात की गई है। ऑलरेडी जैसे कि अभी वर्तमान समय में scientist in most wing of the government retired at sixty, साठ साल में रिटायर होते हैं वाइल, लेकिन वहीं जो साइंटिस्ट हैं जैसे Indian Council of Agriculture Research, तो आईसीआर में जो कार्य करते हैं, and the Indian Council of Medical Research मतलब आईसीएमआर, इन दोनों में जो कार्य करते हैं यहाँ बासठ साल ऑलरेडी है। तो यहीं पे सरकार साथ चाह रही है कि जो साइंटिस्ट का जो रिटायरमेंट एज है उसे बढ़ाकर पैंसठ कर दिया जाए। ठीक है, तो यही है पूरा का पूरा आर्टिकल। ठीक है, तो कैसा लगा मेरा डिस्कशन आज के The Hindu में? बहुत से इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम लोगों ने डिस्कस किया। प्लीज़ बताएं मुझे कमेंट करके कैसा लगा मेरा डिस्कशन, और मेरे वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.